Hello, welcome to my channel, my name is ashish gutt। आज है New Gurgaon का सेकेंड पार्ट। आज हम कवर करने वाले हैं ये वाली सड़क जो आपके अभी स्क्रीन के ऊपर है, राइट। तो अभी ये जो व्यू है, ये सामने जो पुल दिख रहा है आपको, ये एन एच एट है, जहाँ पे गाड़ियाँ आप देख रहे हो, छोटा सा अंडरपास दिख रहा है और लेफ्ट हैंड साइड में रहेजा रेवांता है। और अब मैं पूरा मोड़ रहा हूँ कैमरा एंगल को, सीधी सड़क के ऊपर लेके आते हैं, right. All right, towards my left, towards my extreme left, I have Signature Global. वाह वाह, मजा आ गया। एंट्री के ऊपर अगर एक अच्छा अफोर्डेबल मिल जाए ना, पैसा इन्होंने कमाया सही मायने में ना। गुड़गांव के अंदर अगर पैसा किसी ने बनाया है New Gurgaon में, या तो वाटिका के एमिलिया फ्लोर्स वालों ने, छोटी बजट वालों ने, कि जहाँ पे चौदह लाख रुपए सत्रह लाख रुपए की लॉन्चिंग हुई थी, इन्होंने साठ लाख रुपए पे पचास लाख रुपए पे दबा के एग्जिट, थ्री फोल्ड्स लिए एग्जिट हो गए भाई लोग, बहुत बढ़िया। या फिर ये अफोर्डेबल वालों ने। सो, uh, इस लोकेशन के ऊपर वेरी गुड नाइस। जो राइट हैंड साइड पे लो राइज देख रहे हो, this is again Vatika floors. Vatika floors एक ऐसी जान लेके आते हैं New Gurgaon में, क्योंकि these, these guys were the first one to enter New Gurgaon and tell them कि यहाँ पे भी आप रह सकते हो, देयर इज एन ऑप्शन। जब हम इनको बोलते थे मानेसर, तब ये गुड़गांव बना नहीं था, अब तो गुड़गांव बोलते हैं। जब मानेसर लोग बोलते थे तब वाटिका ने बोला था कि नहीं मानेसर नहीं है, ये, ये गुड़गांव है, right. Towards my left white ये है डीएलएफ अल्टिमा। वाह, गजब का इंफ्रास्ट्रक्चर और जो ये बना के दे रहे हैं। इस ये वीडियो हम अंदर घुस जाते हैं, ऊपर थोड़ी सी लिबर्टी है अपने पास कि ड्रोन उड़ा के ऊपर की फैसिलिटी देख लेते हैं। तो like this is, this is DLF Ultima, बहुत ही प्यारा स्क्वायर प्लॉट फ्रंट का है और उसके पीछे तीन टावर इन्होंने पीछे बनाए हैं। तो जो फैसिलिटीज़ और ये जो प्रोडक्ट समझा रहे हैं डीएलएफ, तो अच्छी बुक्स में रहा ही है। प्रोडक्ट क्वालिटी के वाइज पे I still have question mark कि लोग पैसा बनाएँगे इसमें या नहीं। दैट इज अगेन कितना परसेंट बनाएँगे, that is again a question mark. But रहने के हिसाब से सोसाइटी को मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि डीएलएफ ने अच्छा काम नहीं करा है। डीएलएफ जैसे जो टा-, चार टावर बाद में इन्होंने बेचे हैं, और अंदर की अगर आप इनकी लॉबी को देखते हो, इनका फैसिलिटीज़ को देखते हो, तो मेरे हिसाब से this is one society which has majorly all the facilities जो कि एक टॉप नॉच बिल्डर आपको प्रोवाइड कर सकता है। इसके साथ में जो ज़मीन देख रहे हो ना, इसी से मुझे डर लगता है। ये जो इतनी सारी खाली ज़मीन है कि इससे मुझे डर ये लगता है कि क्या प्राइस एप्रिसिएशन आएगा कि नहीं आएगा। रहने के हिसाब से ओके है, एक घर लेना है घर ले लो, लेकिन चार पांच लेने हैं कईयों का शौक होता है हर सड़क पे घर होना चाहिए, है यहाँ पे जा रहे हो यहाँ पे भी घर होना चाहिए, New Gurgaon में भी अच्छा घर है। तो उस निगाह से मतलब आई फील कि there is lot of like open space that is been left, जो कि एक फ्यूचर डेवलपमेंट्स लाएंगे। प्राइस सस्टेनेबिलिटी कैसे आएगी, इसके साथ के अंदर ही ये बेस्टेक का जो है, अ, स्पा नेक्स्ट, अ, ग्रैंड स्पा, बहुत ही प्यारी टाउनशिप लेफ्ट हैंड साइड में। राइट हैंड साइड पे अगेन दीज आर फ्लोर्स, और ये कुछ पैचेस जो हैं जमींदारों के पास बचे भी हैं जो एक्वायर नहीं करने देते। वन मेजर प्रॉब्लम जो मुझे लगती है अभी भी New Gurgaon में कि एक बंदा दूसरे को रास्ता नहीं दे रहा। ईडीसी आईडीसी गवर्नमेंट को मिल रही है, गवर्नमेंट सड़क ओके कर रही है। यहाँ पे अगर आप देखोगे कि गवर्नमेंट भी वहीं बनाती है। दिस इज आनंदा जो अंदर से हम देख रहे हैं, this is again grand spa, this is grand spa. और ये एक अच्छी, मैं बोलूँगा कि अगर 3000 स्क्वायर फीट से ऊपर अगर किसी को घर देख रहे हैं तो ये आप देख सकते हो। आफ्टर अल्टिमा साइज का अगर कंपैरिजन करोगे तो ये ऑब्वियसली साइज बड़ा है ग्रैंड स्पा का, लेकिन फैसिलिटीज और जो बाकी अंदर का इंफ्रास्ट्रक्चर ये समझाते हैं, कार्ट वाट वगैरह, वो सारा डीएलएफ के ऊपर है, बट साइज वहाँ पे आपको छोटा मिलता है, right. So like this is like wow, ये अच्छी शेप की बिल्डिंग है यार, ऊपर से अच्छा शॉट दिख रहा है, सो आपका पूरा अच्छा व्यू मिल जाता है, राइट। सो हाँ, मैं जो बात कर रहा था कि आपको एक बंदा दूसरे बंदे को रास्ता देने वाली बात, this is, this is one big problem जो काफ़ी बिल्डर्स को फेस करनी पड़ी है कि अगर किसी के पास 10 एकड़ की लैंड है या 5 एकड़ की अगर किसी ने टाउनशिप बनाई है, उसकी थोड़ी सी आउटस्कर्ट पे है, सो गलियों से घुस घुस के जाना पड़ता है। तो वहाँ पे अभी डेवलपमेंट होनी बाकी है क्योंकि रोड्स बनाने के लिए और कॉन्टिन्यूसली मेंटेन करने के लिए पैसा लगता है। सो, उस हिसाब से that is not been very nicely develop. आप जब सामने देख रहे हो, दिस इज लाइक एक पूरा empty space I would say. यहाँ पे फ्यूचर डेवलपमेंट्स खुली हुई हैं। On the left my I have brown colour की जो पिरामिड अफोर्डेबल है, 100% प्रॉफिट बुकिंग, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अफोर्डेबल्स के अंदर टेंशन है नहीं बाबा, आपको टेंशन है नहीं आपको, आप कहीं भी मिलता है, कहीं भी मतलब सोच समझ के ही लगाओ, एक बिल्डर की रेपुटेशन देख लो, और अगर उसके पास्ट रिकॉर्ड्स अच्छे हैं और एक कंपनी सस्टेनेबल है, उनके डायरेक्टर्स कहाँ से आ रहे हैं, पीछे उनका क्या काम था, फंडिंग कहाँ से आ रही है, तो इन चीज़ों को बेसिक रिसर्च करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। अगर आप सीरियसली उतना टाइम जितना आपने पैसा कमाने में लगाया, अगर उसका 100 में से 1% भी अगर आप टाइम लगा लोगे, सो आई बी कि आप अच्छा decision end of the day ले लोगे। और हाँ, मेन मेन ये है कि प्रॉफिट बुकिंग रेजिडेंशियल के अंदर except I would say a product that has been launched at a very base price. इस New Gurgaon का बेस प्राइस कुछ साल पहले, आज से अगर मैं चार पांच साल पहले कि हम चार हजार रुपए का लगाया करते थे, कि जो अब रिवाइज हो गया है। क्या चार हजार रुपए के ऊपर लॉन्चिंग हुआ था उसके ऊपर आज प्रॉफिट बुकिंग है? नहीं, क्योंकि उस टाइम जब लॉन्च हुआ था चार हजार के ऊपर ईडीसी, आईडीसी, पीएलसी, वीएलसी सब एक्स्ट्रा हुआ करते थे। अब जो नए बिल्डर बना रहे हैं वो छह हजार ऑल इंक्लूसिव कर रहे हैं। सो बात वहीं की वहीं खड़ी है। जो पैसा आपने दस साल पहले चार हजार रुपए रेट सोच के पढ़ाया था, लेकिन आपको वो जेब पे पचपन सौ रुपए पड़ा था और आज की लॉन्चिंग छह हजार ऑल इंक्लूसिव पे पड़ी है, तो there is absolutely no profit booking. Profit booking अगर हुई है New Gurgaon के अंदर कुछ एरियाज में, तो वो कुछ अच्छे कमर्शियल के अंदर हुई है, जो कि समझ से अच्छी जगह पे लॉन्च हुए हैं, लोकेलिटी ठीक है और बिल्डर का कहीं ना कहीं इंटेंट घुसा हुआ है उस प्रॉपर्टी को बसाने के लिए। या तो बिल्डर ने कुछ एरिया अपने पास रखा हुआ है और वो एक लीज मॉडल चाहता है, क्योंकि अच्छे बिल्डर रख लेते हैं। जैसे डीएलएफ आप देखते हो तो कमर्शियल ज़्यादा बेचता नहीं है अपना, राइट, और वो चाहता है कि अपने कमर्शियल खुद लीज आउट करें और उसकी एक कांस्टेंट रेवेन्यू सोर्स आता रहे। तो आज हमने ये जो सड़क करी है, उसके बाद नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम ये वाली सड़क करने वाले हैं जो आपकी स्क्रीन के ऊपर है, राइट। तो, अ, या द कमर्शियल का ये जो आइनॉक्स देख रहा है, this again again commercial has gone like these things surprises me a lot of time. ये जो भी लास्ट वीडियो में पॉज करके आपको दोबारा दिखाता हूँ स्क्रीन के ऊपर, यहाँ पे this commercial has made good money और यहाँ पे ऑक्यूपेंसी है। तो सही लोकेशन पे सही प्राइस पे अगर कमर्शियल की लोकेशन ठीक है वहां पे पैसा बना है, बट रेजिडेंशियल में नहीं बन रहा। रेजिडेंशियल के अंदर प्राइसिंग इज द की। अगर कोई न्यू लॉन्च आपको रेजिडेंशियल, अ, अफोर्डेबल के रेट पे हो रहा है, please go ahead. And I think launches थोड़ी सी कम हो गई हैं क्योंकि बिल्डर को लगता है कि अगर अब वो प्राइस पे लॉन्च करेंगे तो that would be little under valued. तो बिल्डर अभी भी बुलिश हैं, बट एज आई सेड कि उस हिसाब से कंजम्पशन अभी होनी बाकी है, इंफ्रास्ट्रक्चर होना बाकी है, अच्छे हॉस्पिटल्स, अच्छे स्कूल्स, अच्छा बिल्डिंग तो बना के खड़े कर देते हैं, अच्छी category of people who want to stay in these areas, थोड़ा सा हटके, तो वो अभी आना अभी बाकी है। There's a lot more to talk about New Gurgaon. Thank you so much for watching my content. I'm gonna see you next time, right? Please make sure you hit that like button, subscribe button. तो क्या होगा कि मेरे सारे आपको वीडियोस मिल जाएंगे, right? Thank you so much for watching. Love you all.